गुरुदेव को प्रणाम, सब लोगों को प्रणाम, और आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel english with Badal Sarkar sir पे। और चलिए आज फिर से वो नया सेशन स्टार्ट करते हैं vocabulary का। पिछले 25 साल में जितने भी idioms and phrases पूछे गए वो सारा का सारा idioms phrases हम लोग सीखने वाले हैं और बहुत अच्छे अच्छे तरीके से। तो चलिए बहुत अच्छा है, शुरुआत करते हैं, चीजों को लेके आते हैं। ठीक है मेरे भाई, आज जो हमारे सामने जो पहला वर्ड है वो क्या लिखा हुआ है, बटरफ्लाईज। क्या लिखा है मेरे भाई, बटरफ्लाईज इन माय स्टमक। यानी कि किसी के पेट में क्या हो गया, बटरफ्लाई चला गया। अब किसी के पेट में अगर बटरफ्लाई चला जाए तो वो क्या होगा सर, नर्वस ही तो होगा। तो यहाँ पे आप गौर से देख सकते हैं कि मीनिंग क्या निकल के आया, टू बी नर्वस, यानी कि पेट में कुछ ऐसा गुड़गुड़ गुड़गुड़ हो रहा है। कभी ऐसा नहीं होता कि जब नर्वस हो जाते हैं, बहुत टेंशन में आ जाते हैं, तो लगता है यार पेट में कुछ अजीब सा हो रहा है। That is, यानी कि नर्वस होने का मतलब आपके स्टमक में बटरफ्लाईज हो गए हैं। इमेज में देखो कि इस लड़की को कुछ नर्वसनेस हो रहा है, ये बहुत टेंशन में है, नर्वस हो गई है कि अचानक से इसकी जॉब लगी हुई थी, जॉब चली गई, तो ये नर्वस हो गई, इसके पेट में बटरफ्लाईज आ गए। तो आज के बाद लैंग्वेज में नर्वस होने के लिए नर्वस वर्ड मत यूज करिएगा, नर्वस के लिए आप यूज करेंगे बटरफ्लाईज इन माय स्टमक। आइए इसको एग्जाम्पल पे देखते हैं। लिखा है he had butterflies in his stomach while waiting for the results of his exam. कमाल की बात है। मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि जब आपका मैट्रिक का रिजल्ट आने वाला था तो आपको एक अलग सी नर्वसनेस होती थी, एक अलग सी बेचैनी होती थी, पेट में गुरगुर गुरगुर, सीने में कुछ अजीब सा होता था। क्या होता था कि नहीं होता था? मुझे भी हुआ था। तो वही कहा गया है कि भैया उसको क्या हो रहा था, नर्वसनेस हो रहा था। कब? जब वो इंतजार कर रहा था अपने रिजल्ट्स का। और रिजल्ट्स किस चीज का? एग्जामिनेशन का। तो है ना कमाल का idioms. Move on the next word, जो हमारे सामने नेक्स्ट वर्ड है कमाल का है सर। क्या लिखा गया जरा गौर से देखो, cost an arm and a leg. आपके एग्जामिनेशन में बहुत बारी पूछा गया है सर। मैं उन्हीं वर्ड्स को करवा रहा हूं जो 100 टाइम्स या मोर देन 100 टाइम्स से ज्यादा पूछे जा चुके हैं। ठीक है मेरे भाई, तो cost an arm and a leg का मतलब ऐसे पहले समझो कि कॉस्ट का मतलब आपको पैसा पे करना है। आप हाथ पैर जोड़ दिए भैया, जो है सब ले लो, सब कुछ लगा दो। इसका मतलब क्या है कि आपका कॉस्ट बहुत ज्यादा है, cost a large amount of money. जब बहुत बहुत बड़ी मात्रा में पैसा देना होता है, बहुत ज्यादा पैसा देना होता है, तो वहां पे जो हम यूज करते हैं वो क्या होता है, cost an arm and a leg. जैसे इमेज में देखिए, इमेज से क्यों मैं कहता हूं बार बार, इमेज से इसलिए कहता हूं कि आपके दिमाग में चीजें सेट हो जाती हैं। अब इस इंसान को देखो भाई, इस इंसान की बत्ती गुल हो गई है, बत्ती गुल हो गई, तोते निकल गए। क्यों? क्योंकि इसका बिल देखो कितने सारे डॉलर्स में आया। मान लो आपने घर में एक महीने का बिजली बिल आता होगा 2000 रुपए, और अचानक से किसी महीने बिजली बिल 20,000 आ जाए, तो भाई वो क्या हो जाएगा, cost an arm and a leg. ठीक है, आज सर एग्जाम्पल को देखो, सेंटेंस को समझना बहुत जरूरी है। I would like to have a new farmhouse, but it may cost me an arm and a leg. मतलब मुझे क्या, मुझे क्या चाहिए, मुझे लगता है कि मेरे पास एक और नया फार्म हाउस होना माँगता है सर, लेकिन क्या है, किंतु परंतु ये एक फील हो रहा है कि इसका कॉस्ट बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा अमाउंट पैसा लगाना पड़ेगा एक नए फार्म हाउस के लिए। Got my point? Now move on the next word. हमारे सामने नेक्स्ट स्लाइड क्या है, ऑन द बॉल। बहुत अच्छा है। अब ऑन द बॉल का मतलब क्या, बॉल के ऊपर।
बिल्कुल नहीं मेरे दोस्तों। ऑन द बॉल का मतलब है कि अलर्ट हैं आप, एफिशिएंट हैं आप। उस केस में जब आप बहुत ज्यादा अलर्ट रहते हैं, फॉर एग्जाम्पल मान लो एक बड़ा सा गेंद है और गेंद के ऊपर खड़ा होना है तो तुम कैसे खड़े होगे, कैसे होगे? अटेंटिव रूप से एकदम अलर्ट होके खड़े होगे। तो यही बात on the ball, that means alert. Image में देखो, ये एक महिला दिख रही है, लड़की दिख रही है जो अपने सिस्टम पे कुछ काम कर रही है और बहुत ध्यान से, इसका ध्यान कहीं और नहीं है, यानी ऑन द बॉल का मतलब पूरी तरीके से ध्यान इसके इसके काम पे है। तो अलर्ट है और एफिशिएंट है। गॉट माय पॉइंट? तो याद रखना, आज से किसी भी चीज को तुम गौर से देख रहे हो, गौर से काम कर रहे हो, इसका मतलब क्या है, आप ऑन द बॉल हैं। आज जो एग्जाम्पल से समझते हैं। लिखा है the mother is glad to know that her son is always on the ball to learn new things in class. इसका मतलब क्या है कि माँ जो है वो बहुत ज्यादा ग्लैड है, वो ग्लैड है यह जान के कि उसका जो बेटा है वो हमेशा क्या रहता है, हमेशा अलर्ट रहता है, अटेंटिव रहता है, एफिशिएंट रहता है नई चीजों को सीखने के लिए क्लास में। तो जब तक आप अटेंटिव नहीं रहोगे, मेरे वीडियो को अटेंटिवली नहीं देखोगे, ऑन द बॉल नहीं रहोगे, तो आप कुछ भी नया नहीं सीख सकते हैं। चलिए इसी तरीके से आते हैं अगले वर्ड पे। हमारा क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड है, ऑन क्लाउड नाइन। सर ये कम से कम ना 200 टाइम्स पूछा जा चुका है सर, ये 200 टाइम्स पूछा जा चुका है और डे टू डे लाइफ में सबसे ज्यादा यूज होने वाला वर्ड है ऑन क्लाउड नाइन। अब ऑन क्लाउड नाइन का मतलब क्या है, जैसे मान लो ऑफिस से निकल के पार्टी करने कितने बजे जाते हैं, किसी के घर में पार्टी है तो एक स्टैंडर्ड टाइम, किसी के घर 5 बजे तो नहीं चले जाओ कि भैया पार्टी है चलो 5 बजे आ गया। आपका स्टैंडर्ड टाइम होता है ऑफिस से निकल के सारा काम दुकान दरिया बंद करके 9 बजे पहुंचना। तो 9 बजे का टाइम पार्टी का टाइम, और पार्टी के टाइम आप बहुत ज्यादा खुश रहते हैं, तो इसका मतलब ऑन क्लाउड नाइन का मतलब हो गया बीइंग वेरी हैप्पी। जब आप बहुत ज्यादा खुश हैं इसका मतलब ऑन क्लाउड नाइन कहिए। अब से ये मत कहना आई एम वेरी हैप्पी, आप क्या कहोगे I am on cloud nine, और सुनने वाले को लगेगा कि इसका इंग्लिश कमाल का है सर। आज सर इमेज में देख लेते हैं, यहां पे देखो ये एक मेल और फीमेल है, साथ में कपल है, बहुत खुश है दोनों, दोनों हंस रहे हैं, दोनों की बत्तीसी भी दिख रही है। तो बत्तीसी दिख रही है किस बात से, आज इसको एग्जांपल से समझते हैं। ये ऑन क्लाउड नाइन क्यों है सर? लिखा है she has been on cloud nine since she heard the news of her engagement, यानी उसको अपने एंगेजमेंट का जब से न्यूज सुनी है तब से भाई वो सातवें आसमान पे है, खुशी का ठिकाना नहीं है। तो इसको पता चल गया कि मेरी एंगेजमेंट इससे होने वाली है, तो कोई भी इंसान खुश हो जाएगा। आपकी एंगेजमेंट होगी आप भी खुश रहेंगे, पता चल जाए कि इसी से होने वाला है तब तो और ज्यादा खुश हो जाएगा। बात समझ में आ गया। जैसे मान लो मुझे पता चलता, जैसे मेरी फेवरेट एंजेलिना जोली हॉलीवुड की एक एक्ट्रेस है, बट ब्रैड पिट की वाइफ है, अगर मुझे पता चल जाए कि एंजेलिना जोली से मेरी एंगेजमेंट होने वाली है तो Badal Sarkar sir is on cloud nine. चलिए आ जाते हैं नेक्स्ट और last word of the day क्या है सर?
क्राइंग या क्राई उल्फ, ये आप बचपन में स्टोरी में भी पढ़े होंगे कि चिल्लाता था लोग, शेर आ गया, शेर आ गया, या भेड़िया आ गया, भेड़िया आ गया, सियार आ गया, सियार आ गया, जबकि ऐसा कुछ होता नहीं था। तो सर जैसे ही मैंने कहा कि क्राई उल्फ की बात की गई है, क्राई वुल्फ की बात की गई, इसका मतलब क्या होता है? यहां देखो लिखा है टू आस्क फॉर हेल्प, मदद की मांग करना, लेकिन कब? जब भैया आपको उसकी जरूरत नहीं है। मान लो मुझे प्यास नहीं लगा है, मैं किसी को बार बार पानी लेके आ रहा हूं, वो पानी लेके आ रहा है, प्यास नहीं लगा है, मुझे प्यास लगा ही नहीं है। अब वो इंसान क्या होगा, जब रियल में प्यास लगेगा तो वो इंसान नहीं आने वाला है। तो वही मतलब होता है कि उस समय मदद मांगना जिस समय आपको जरूरत नहीं होता है। जैसे इमेज में देखो, याद करो सर, एक जंगल का फोटो है, वुल्फ वुल्फ चिल्ला रहा है, लोग आ रहे हैं उसके पास, लोग आ रहे हैं उसके पास उसको बचाने के लिए, लेकिन वो फिर उनका मजाक उड़ाता है। दैट इज क्राइंग या क्राई वुल्फ। आज एग्जाम्पल से समझते हैं। You have cried wolf so many times that no one believes you now. तुमने बहुत बार बिना मतलब का मदद मांगा है जिसकी जरूरत नहीं थी आपको, इसलिए इस वजह से अब कोई भी तुम पे विश्वास नहीं करता है। तो कैसा लगा आज का Idioms, कमेंट करके बहुत जरूर बताइएगा, क्योंकि आपका कमेंट, आपका लाइक, आपका शेयर मेरे लिए मोटिवेशन का काम करता है और मुझे भी आपसे मोटिवेशन चाहिए। तो अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक जरूर कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। और सबसे बड़ी बात एक चीज मैं बताता हूं कि एक नया बैच आप लोगों का फाउंडेशन का बैच आया, ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन, स्क्रॉल में नीचे चल रहा होगा, टाइमिंग उसका मैं यहां पे दिखा देता हूं। न्यू फाउंडेशन बैच है मेरे भाई, ध्यान से देख लो आप लोग, ये न्यू फाउंडेशन बैच है और इसका टाइमिंग आपके स्क्रॉल पे चल रहा है, कितने बजे से है तो मैं टाइम यहां लिख दे रहा हूं आप लोगों के लिए पेशे खिदमत में, टाइम साढ़े छह पीएम से, साढ़े छह पीएम। और कब से स्टार्ट हो रहा है तो भैया टुमारो से, यानी कि कल से। कल से का मतलब कितने तारीख से मेरे भाई, दो छह बाईस से। तो जिनको भी इसके बारे में इंक्वायरी लेना है आप नीचे स्क्रॉल पे चल रहा नंबर पे कांटेक्ट कीजिए और हमारे साथ जुड़िए और Sarkar Classes का ऐप प्ले स्टोर से बिल्कुल डाउनलोड कर लीजिए। चलिए okay, thank you, take care, bye bye. अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा।